नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। आपकी राशि मिथुन के लिए शुभ घड़ी आने वाली है। 4, 5, 6 तारीख को चंद्रमा मी, मीन राशि में होंगे और दशम भाव में होंगे, तो शुभ योग बन रहे हैं। यानी कि एक तो बन रहा है हंस योग, दूसरा गज केसरी योग, आपके लिए डबल सफलता है। आपको परिवार, प्रॉपर्टी पे शुभ लाभ मिलेगा, हर प्रकार के प्रयासों में सफलता मिलेगी। धीमे धीमे आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। शुरुआत धीमी होगी लेकिन अंत बहुत ताबड़तोड़ होगा। आपको कठोर परिश्रम का पूरा परिणाम मिलने वाला है। आपके पिता से आपकी बढ़िया बातचीत होगी, पिता से बढ़िया रिश्ते होंगे। आप इन दिनों में दिन रात खूब बढ़िया काम करेंगे, खूब बढ़िया तरक्की पाएंगे। आपको महिलाओं का साथ मिलेगा, आपको महिलाओं के साथ से आपका भला होता चला जाएगा। आपको हर विषय में सफलता मिलेगी। आप अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे और आप अपने कर्तव्यों को समझेंगे। आप इन दिनों में दिन रात काम करेंगे। आपको पकड़ पाना, आपको समझ पाना बड़ा मुश्किल होगा। आपके दिमाग में बहुत तेज़ी होगी, आप स्पष्टवादी होंगे, आप अपने काम में समझौता नहीं करेंगे। आप किसी भी व्यक्ति को अ, अ, तंग नहीं करेंगे, आप बस अपने काम से काम रखेंगे। और कोई व्यक्ति बदतमीज़ी करता है आपसे या किसी से भी बदतमीज़ी करता है या कोई व्यक्ति बदसलूकी करता है तो उसे बर्दाश्त भी नहीं करेंगे। आप अपने बच्चों को गलतियों के लिए माफ़ कर सकते हैं लेकिन उनकी बदतमीज़ी या बदसलूकी के लिए माफ़ नहीं करेंगे। आप किसी की चापलूसी नहीं करेंगे, आप किसी के तलवे नहीं चाटेंगे, अपना काम करेंगे और ना ही उस इंसान को पसंद करेंगे जो किसी और का चल तलवे चाटता होगा। आप विदेश जा सकते हैं, विदेश यात्रा कर सकते हैं, विदेश से जुड़ा हुआ कोई काम कर सकते हैं, विदेशी धरती या विदेशी कंपनी से लाभ होगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। एमएनसी जॉब से जुड़ सकते हैं, एमएनसी जॉब में Promotion हो सकती है। आपको यह वक्त बढ़िया रिजल्ट देने वाला है। आप बढ़िया चरित्र वाले इंसान होंगे, सभी का मान सम्मान भी करेंगे। व्यवसायिक जीवन में, राजनीतिक जीवन में बढ़िया रहेगा, लेकिन राजनीति बहुत सोच समझ कर करिएगा। पढ़ाई लिखाई बढ़िया है, पारिवारिक संपत्ति इत्यादि आपको मिल जाएगी। पिता दादा की तरक्की से आपकी तरक्की हो जाएगी, परिवार की तरक्की हो जाएगी। कम लोगों से मिलने जुलने का वक्त होगा आपके पास। आप बखूबी अपने काम में व्यस्त रहेंगे। कानून विभाग से जुड़े लोगों के लिए अच्छा समय है। सीए, अकाउंटेंट लोगों के लिए बहुत अच्छा समय है। लॉ से जुड़े लोगों के लिए बड़ा अच्छा समय है। आपके काम को लेकर, आप किसी बात को लेकर थोड़ी चिंता हो सकती है। आप बड़े आदमी बनने वाले हैं। आपने जो सपने देखे थे वो पूरे होने वाले हैं। इन तारीखों में कुछ ना कुछ इन तारीखों में ऐसा हो जाएगा जो आपने सोचा होगा। आप कुछ अच्छे की शुरुआत कर सकते हैं। डॉक्टर हैं तो बहुत लाभ हो सकता है, खासकर उनको जो सर्जन हैं।
वक्त के अनुसार आप आगे चलेंगे, बदलाव से घबराएंगे नहीं। रात्रि में दूध नहीं पीना है। भाग्योदय धीमे धीमे होगा लेकिन होगा। पिताजी की सेवा फलदायी रहेगी। सोना चांदी इकट्ठा कर पाएंगे, यानी इन सब की शॉपिंग कर सकते हैं। रख रखाव आपके घर का बढ़िया होगा। चाल चलन में आप मेहनती होंगे, चाल चलन में स्पष्टता होगी, शिक्षा बहुत अच्छी होगी। प्रकाशक के काम करने वाले लोगों के लिए अच्छा है। जो लोग टीचर हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। जो लोग किताबें प्रिंट करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। व्यापार बहुत अच्छा है। पूजा पाठ मंदिर जाकर करें और दो चार दिनों में ही आप देखेंगे आपके कितने सारे काम बन जाएंगे। हनुमान जी की उपासना, शिव जी की उपासना करते जाइए, कोई कष्ट नहीं आएगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर मिथुन राशि वालों के लिए लाभ की स्थिति बन रही है। आप बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। आपको कतई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जो आपने सीखा है, जो आपका अनुभव है, उस अनुभव से आगे बढ़िए और अच्छी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करिए। आपके पास अच्छी और बुरी दोनों ऑर्गेनाइजेशन के इस समय प्रस्ताव आ सकते हैं नौकरी में। ये आपको तय करना होगा कि कौन अच्छी है, कौन ख़राब है, कौन आपके कैलिबर पे सूट करती है। कुछ लोग वाहन इत्यादि भी खरीद पाएंगे। घर में कुछ चीज़ें नई आएंगी, जैसे कि कोई टीवी आ गया, फ्रिज आ गया, घर का लीपा पोती हो सकता है, यानी रंगाई पुताई हो सकती है, वाइट वॉश हो सकती है, गाड़ी वाहन का भी सुख आपको मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर आपको थोड़ा सा सब्र रखते हुए, हिम्मत रखते हुए आगे बढ़ना है, आपको सफलता मिल जाएगी। अब देवगुरु बृहस्पति को बढ़िया करने के लिए अपने पिता की सेवा करें, पिता समान व्यक्ति की सेवा करें और धर्म स्थान में मस्तक झुकाएं। और इसके साथ साथ चंद्रमा को अच्छा करने के लिए भगवान शिव को जलाभिषेक करें, आपका कल्याण होता चला जाएगा। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आनंद में रहिए और ऐसे ही मुस्कुराते रहिए। हरिओम, नमस्कार। नमस्कार दोस्तों, समाज में बहुत सारे लोगों के पास सफलता है, बहुत सारे लोगों के पास असफलता है। सफलता और असफलता में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होता है, सा और आ का फ़र्क है। लर्निंग और अर्निंग में एक एल का फ़र्क है। बहुत सारे लोग अपनी जन्म कुंडली बनवाते नहीं हैं, ये सोचते हैं जब टाइम आएगा तब बनवा लेंगे। लेकिन अगर आप वक्त रहते अपनी या अपने बच्चों की, अपने परिवार के सदस्यों की कुंडली बनवाते हैं तो इसका लाभ सिर्फ एक ही होता है कि आप अपने वक्त, आने वाले वक्त को जान जाते हैं। एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर आपको ये बताएगा कि आपका अच्छा वक्त कब है, बुरा वक्त कब है, ये साल कितना अच्छा है, आने वाला साल कितना अच्छा है, क्या करें जिससे आपको शुभ परिणाम प्राप्त हों, आपके परिवार में सुख समृद्धि बनी रहे।
ये सब आपकी जन्म कुंडली में बैठे हुए ग्रह बताएंगे। जो ग्रह कमज़ोर होगा उसको मजबूत करेंगे। मजबूत करने के लिए कई बार उपाय किए जाते हैं, कई बार स्टोन्स पहनाए जाते हैं, कई बार रुद्राक्ष पहनाए जाते हैं, कई बार पूजा की जाती है, कई बार दान किया जाता है, कई बार मंत्रोच्चारण किए जाते हैं। जो भी आपके लिए सबसे बेस्ट होगा वो तरीका आपको बताया जाएगा जिससे कि आप ग्रहों को मजबूत कर सकें। ग्रहों के मजबूत होने के बाद आपका भाग्योदय हो जाएगा, आपके अटके हुए काम बन जाएंगे, चाहे वो नौकरी में हो, चाहे पढ़ाई में हो, चाहे व्यापार में हो, चाहे सेहत से संबंधी हो या कोई और भी हो। कई बार एक घर में चार लोग रहते हैं और किसी एक व्यक्ति का भाग्य किसी दूसरे व्यक्ति से बंधा होता है और जब तक वो व्यक्ति अपनी कुंडली में उपाय नहीं करता तब तक दूसरे का भी भला नहीं होता। यानी कि कई बार आप लोग बैड लक के शिकार होते हैं, जिसमें आपका तो भाग्य साथ दे रहा है लेकिन आप दूसरे के भाग्य से जुड़े हुए हैं और दूसरे का भाग्य अभी कमज़ोर है, तो आपको भी रिजल्ट कमज़ोरी वाले मिलेंगे। जन्म कुंडली क्यों बनवानी चाहिए, मैं आपको जल्दी से समझा देता हूँ। आप सभी लोग के घर में रसोई होगी, किचन होगी। किचन में आप सभी लोग एक तवा लीजिए, सबके घर में होगा। उस तवा पर रोटी को और रोटी का जो आटा होता है उससे रोटी बना लीजिए और तवे पे डाल दीजिए। जब, जब आपने रोटी डाल दी, अब आप क्या देखेंगे कि रोटी पक नहीं रही है। क्यों नहीं पक रही है? क्योंकि नीचे से आपने गैस को ऑन नहीं किया है। लाइटर से, माचिस से या ऑटोमेटिक तरीके से गैस नहीं जलाई है। जब तक आप वो गैस नहीं जलाएंगे तब तक रोटी नहीं पकेगी, चाहे कितना भी आप समय दे दें। ये गैस जलाना जो है वो क्या है? वो उपाय है रोटी को पकाने का। आपने फिर 10 मिनट बाद गैस जलाई, तवा रखा और उसके बाद रोटी डाली तो बढ़िया रोटी फूल के तैयार हो गई, यानी आपको उस रोटी का स्वाद आ गया। ऐसे ही जब तक आप अपनी जन्म कुंडली में बैठे हुए ग्रहों को मजबूत नहीं करेंगे, पकाएंगे नहीं, जैसे कि रोटी को आपने पकाया, तब तक आपकी भी जो भूख है वो शांत नहीं होगी। आप ऐसे ही भटकते रहेंगे दुनिया में, कभी ऐसे तो कभी वैसे। तो ये जो लाइटर है, ये जो आग है, यही उपाय है। बहुत छोटा सा उपाय है। इसको कर लिया तो रोटी पक जाएगी, संसार चल जाएगा, नहीं जलेगी तो भूखे रह जाएंगे या फिर कच्ची खाइए। ये तय आपको करना है। ये मैंने आपको आपकी भाषा में समझाने की कोशिश करी ताकि आप जल्दी समझें और जल्दी अपने जीवन को बदलने का प्रयास करें। आप लोग अपनी जन्म कुंडली दिखाएं, हम आपको बताएंगे कि क्या करना है, कैसे करना है, और सफलता का मंत्र बहुत ही सरल और सस्ता होगा, ये हमारा आश्वासन है। नमस्कार।